नमस्कार साथियों, आज हम लोग समझेंगे पॉलिटी में नागरिकता की समाप्ति को। हम लोगों ने पढ़ा था पिछले वीडियो में कि नागरिकता को कैसे प्राप्त किया जाता है, किस संविधान संशोधन, सॉरी, किस अधिनियम द्वारा, उन्नीस सौ नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत नागरिकता को प्राप्त करने की पाँच विधियाँ मैंने बताया था। अब जब प्राप्त कर लिए तो समाप्त तो कर देते हैं ना, यानी कि खत्मों कर देते हैं। तो नागरिकता की समाप्ति की मैंने तीन विधि को बताया था। पहला विधि परित्याग, दूसरा विधि पर्यावसन और तीसरा विधि मैंने वंचित किया जाना, यानी कि वंचित करना बताया था, यानी कि तीन विधि बताया था नागरिकता को समाप्त करने का। आइए इसी के बारे में हम लोग चर्चा करते हैं विस्तार ढंग से और सारगर्भिक तरीके से समझते हैं। सबसे पहले परित्याग मतलब परित्याग को इंग्लिश में बोलते हैं रेनाउंसिएशन, ठीक है। अगर परित्याग मतलब होता है कि पूर्णतः त्याग देना, उसी को परित्याग कहते हैं। अगर कोई व्यक्ति भारत का कोई भी वयस्क नागरिक, वयस्क नागरिक मतलब क्या होता है कि वैसे व्यक्ति जिसकी उम्र 18 साल पूरी कर चुकी हो उसे वयस्क नागरिक कहते हैं। वयस्क मतलब बूढ़ा, वो नहीं समझ लेना है। वयस्क मतलब जिन ऐसे व्यक्ति जो अपना आयु 18 साल पूरी कर चुकी हो, ऐसे व्यक्ति को वयस्क नागरिक कहा जाता है। तो भारत का कोई भी वयस्क नागरिक घोषणा करके अपनी नागरिकता का त्याग कर सकता है, अपनी घोषणा करके, यानी कि स्वेच्छा से, ऐसा नहीं कि हम प्रेशर देके दबाव में डॉक्टर उसको नागरिकता का त्याग करवा सकते हैं। इस प्रकार की घोषणा वही व्यक्ति कर सकता है जो भारत के अतिरिक्त किसी दूसरे देश का नागरिक है। यानी कि अगर मान लीजिए हम हैं, हम, हम, हम अगर ब्रिटिश, ब्रिटिश की नागरिकता यानी कि ब्रिटेन की नागरिकता प्राप्त करना चाहते हैं तो हम ये, ये हम जाहिर कर सकते हैं भारत सरकार से कि जनाब अब हमें, हम भारत में नहीं रहना चाहते, अब हम ब्रिटेन में रहना चाहते हैं। खैर तो वैसा हम करेंगे नहीं, क्योंकि भारत माँ, माँ होती है, वो ब्रिटेन की कहाँ धरती और भारत का कहाँ, जहाँ सालों वहाँ जो है बर्फे बर्फ बर्फ जैसा स्थिति माहौल बना रहा था, हमको नहीं बनना है, ये भारत को कौन छोड़ना चाहेगा, समझ पा रहे। तो ये अब हम जो है अगर ब्रिटेन की नागरिकता प्राप्त करना चाहते हैं तो स्वेच्छा से हम जो है, स्वेच्छा से जो है हम भारत की नागरिकता को त्याग कर सकते हैं, इसे परित्याग कहा जाता है, ठीक है। यानी कि भारत के अतिरिक्त किसी दूसरे देश का नागरिक है, यानी कि हम जो है भारत के अतिरिक्त किस, किसी और देश का नागरिक है, यानी कि दोहरी नागरिकता का यहाँ प्रावधान नहीं है। ऐसा थोड़ी कि हम ब्रिटेन का भी नागरिक हो और भारत का भी नागरिक हो। तो भैया आप ब्रिटेन की नागरिकता को ग्रहण करो या नहीं तो भारत की नागरिकता को त्यागो, या आप भारत की नागरिकता को ग्रहण करो या नहीं तो ब्रिटेन की त्याग दो।
समझ पा रहे? तो वही कहा कहा गया है कि नागरिकता को त्याग कर सकता है। इस प्रकार की घोषणा वही व्यक्ति कर सकता है जो भारत के अतिरिक्त किसी दूसरे देश का नागरिक है, जो भारत के अतिरिक्त किसी दूसरे देश का, यानी कि विदेशी, भारतीय मूल के विदेशी। समझ पा रहे मेरी बात को? अब दूसरा जो है त्याग करने का जो तू दूसरा प्रोसेस है वो है पर्यावसान। इसको बोलते हैं बर्खास्त, मतलब टर्मिनेशन कहा जाता है। ठीक है, ये कहता है कि यदि कोई व्यक्ति देशीयकरण या पंजीकरण द्वारा, हमने आपको नागरिकता के, नागरिकता को प्राप्त करने की पांच विधियां मैंने बताया था, उसमें पहले बताया था कि जन्म के आधार पर नागरिकता, वंश के आधार पर नागरिकता, तीसरा मैं बताया था पंजीकरण के आधार पर नागरिकता, चौथा मैंने बताया था देशीयकरण के आधार पर नागरिकता, और पांचवा मैंने बताया था भूमि अर्जन के द्वारा नागरिकता। तो उसमें हमने चर्चा किया था कि देशीयकरण और पंजीकरण के बारे में। तो यदि कोई व्यक्ति देशीयकरण या पंजीकरण द्वारा, अगर देशीयकरण या पंजीकरण द्वारा अपनी इच्छा से भारत की नागरिकता स्वीकार की थी, अपनी इच्छा से भारत की नागरिकता स्वीकार की थी और वर्तमान में वह किसी दूसरे देश की नागरिकता ग्रहण कर लेता है, तो उसकी भारतीय नागरिकता स्वतः समाप्त हो जाएगी। यानी कि पहले ये क्या, ये मतलब ये विदेशी है, देखिए ऐसे समझिए, यदि विदेशी है तभी ना जो यह पंजीकरण किया भारत, भारत की नागरिकता को प्राप्त करने के लिए, पंजीकरण या देशीयकरण किया। तो हमने बताया था कि देशीयकरण तभी होगा जब उनको भाषा याद, एक भाषा, बाईस भाषा में कोई एक भाषा आना चाहिए, या नहीं तो वो कला में निपुण होना, ऐसे हमने बताया था। ठीक है, कि यदि कोई व्यक्ति यानी कि विदेशी व्यक्ति, अगर कोई विदेशी व्यक्ति था वो नागरिकता लिया भारत में और फिर वो क्या करता है, त्याग करना चाहता है, वो वर्तमान में किसी दूसरे देश की नागरिकता ले ली है, तो उसकी नागरिकता स्वतः समाप्त हो जाएगी, भारत सरकार उसकी नागरिकता स्वतः समाप्त कर देगी। इसी को हम लोग पर्यावासन कहते हैं, इंग्लिश में टर्मिनेशन कहा जाता है। और तीसरा जो है वंचित किया जाना, इंग्लिश में से डिप्रिवेशन कहा जाता है, डेप्रिवेशन कहा जाता है। समझ पा रहे हैं? वंचित किया जाना मतलब ऐसे भारत, ऐसा भारतीय नागरिक जो पंजीकरण के द्वारा भारत का नागरिक बना है, जो पंजीकरण किया था, पंजीकरण के द्वारा भारत का नागरिक बना है और वह केंद्र सरकार के आदेश द्वारा नागरिकता से वंचित किया जा सकता है। वो केंद्र, वो चाह लेगी तो केंद्र सरकार द्वारा उसको नागरिकता से, अगर कोई गलत धलत अब ऐसे क्यों करेगा? अगर कोई आदमी जो है, अगर कोई विदेशी, मान लीजिए कोई अमेरिका का आदमी है, डोनाल्ड ट्रंप, और डोनाल्ड ट्रंप अमेरिका को छोड़कर और भारत में रहना चाहते हैं, किस विधि द्वारा, पंजीकरण के द्वारा अगर नागरिकता लेना चाहते हैं भारत का, तो अगर नागरिकता लेंगे तो अगर मान लीजिए डोनाल्ड ट्रंप यहाँ आकर उल्टा पुल्टा काम करने लगेंगे तो उसको सरकार, केंद्र सरकार आदेश देगी कि ट्रंप जी जाइए यहाँ से, अब जाइए, आपका हो गया बहुत, तो उसको वंचित किया जा सकता है। कौन? केंद्र सरकार उसको वंचित कर सकती है।
ठीक है, लेकिन वंचित का सिद्धांत, ये जो वंच, वंचित कर सकता है जन्मजात नागरिक को नहीं कर सकता। जन्मजात मतलब जिसका जन्म ही भारत में हुआ है, जन्म से ही भारत का नागरिक है, उसको जो है वंचित नहीं किया सक-, किया जा सकता। इसलिए मैंने लिखा है कि वंचन का सिद्धांत जो है जन्मजात पर लागू नहीं होगा, ये सिर्फ जो वैसे ही व्यक्ति पर लागू होगा जो विदेशी था और वो भारतीय बन गया और वहां उल्टा पुल्टा काम करने लगा, इसलिए उसको वंचित किया गया भारत से। आई मेरी बात समझ में? अब देखिए ये वंचन का सिद्धांत लागू होगा तो कहां लागू होगा? वंचन का सिद्धांत लागू होगा। याद रखिएगा कि वंचन का जो सिद्धांत लागू होता है ये, ये लागू होगा जो देशीयकरण द्वारा नागरिकता प्राप्त किया था। ऐसे एकदम सिंपल भाषा में सब, देशीयकरण द्वारा, या नहीं तो पीआईओ, पीआई मतलब पर्सन ऑफ इंडियन ओरिजिन, हमने बताया था पीआईओ के बारे में, वैसे नागरिक जो भारतीय, हमने बताया था इसके बारे में, जिनके पूर्वज भारत के निवासी थे, वर्तमान में वो कई दूसरे देश में रह रहे हैं, तो उसे पीआईओ कहा गया देशीयकरण द्वारा। और कई मतलब ये विदेशियों के प्रति, मतलब जो ऐसे, ऐसे व्यक्ति जो विदेशी थे, जो विदेशी थे और वो भारत की नागरिकता लेना चाहते हैं, ये वंचन का सिद्धांत उसी पर लागू होगा, उसी पर लागू होगा, उसी को निकाल सकते हैं। अब कोई व्यक्ति अगर जैसे हम हैं, हमारे पूर्वज वगैरह सब भारत में रह रहा है, अब उसको अगर हम उल्टा पुल्टा कुछ भी उल्टा पुल्टा काम करने लगे, अगर भारत और पाकिस्तान का युद्ध हो रहा है, हम जो है पाकिस्तान को मार सपोर्ट कर रहे हैं, तो भारत सरकार हमको नहीं निकालेगी, भले जेल में डाल सकती है लेकिन हमको भारत से बाहर नहीं करेगी, बल्कि उसको भारत से बाहर करेगा जो देशीयकरण द्वारा या नहीं तो अन्य, अन्य अन्य देश के थे और वो भारतीय नागरिकता प्राप्त किया था किसी भी विधि द्वारा, चाहे देशीयकरण या पंजीकरण विधि द्वारा नागरिकता प्राप्त किया था, उसे जो है वंचित किया जा सकता है, वो जन्मजात नागरिक को वंचित नहीं किया जा सकता। आई मेरी बात समझ में? तो वही लिखे हैं कि वंचन का सिद्धांत लागू होगा संविधान के प्रति निष्ठा न रखने वाला ऐसा विदेशी जो संविधान के प्रति, मतलब जो पहले विदेशी था भारत के नागरिक, हम बार बार बोल रहे हैं कि ये सिर्फ विदेशी जो ऐसा है पीआईओ पर देशीयकरण यानी कि विदेशी, जो विदेशी था वो भारत का नागरिकता ले लिया है, अब उस पर वंचन का सिद्धांत लागू होगा। अगर ये, ये काम अगर किया, उल्टा पुल्टा किया, जैसे संविधान के प्रति निष्ठा न रखना, फिर दूसरा युद्ध के समय शत्रुओं को सहायता करना, अगर डोनाल्ड ट्रंप आए और यहाँ जो युद्ध के समय जो बाइडन आए, अगर मार पाकिस्तान, पाकिस्तान और भारत के साथ युद्ध हो रहा है और डोनाल्ड ट्रंप बोला कि हम जो है भारत की नागरिकता प्राप्त करना चाहते हैं, वो भारत की नागरिकता ले लिया, और जब भारत और पाकिस्तान का युद्ध होता है तो डोनाल्ड ट्रंप मार पाकिस्तान को सपोर्ट कर रहा है, तो भारत सरकार उसको वंचित कर सकती है, यानी कि उसको निकाल सकती है, भारत की नागरिकता छीन सकती है। समझ पा रहे हैं मेरी बात को? तो युद्ध के समय शत्रुओं की सहायता करने वाला, गलत तरीका से भारतीय नागरिकता अर्जित कर की हो, जो गलत इलीगल तरीका से भारत की नागरिकता लिया हो, उसको भी वंचित कर सकता है। किसी भारतीय किसी भारतीय नागरिक स्त्री या पुरुष, किसी भारतीय नागरिक स्त्री या पुरुष द्वारा किसी देश के स्त्री पुरुष के साथ विवाह करने पर इत्यादि। यानी कि जैसे प्रियंका चोपड़ा प्रियंका चोपड़ा किससे शादी की? निक जोनस से, अमेरिकी से, अमेरिकी मूल के एक व्यक्ति से शादी किया। तो उनसे शादी किया तो भारत सरकार कर सकती है उसकी नागरिकता खत्म किसकी? प्रियंका चोपड़ा। खैर अभी संबंध अच्छा है तो इसलिए नहीं किया, लेकिन एक अगर अगर भारत और अमेरिका के साथ अगर संबंध अच्छा नहीं रहता तो भारत सरकार खत्म उसकी नागरिकता छीन सकती है। किसकी? प्रियंका चोपड़ा की। समझ पा रहे हैं मेरी बात को? और कई है, अगर कोई व्यक्ति सात साल से भारत के बाहर रह रहा है या दस साल से भारत, सात से दस साल के भारत के बाहर रह रहा है तो उसकी नागरिकता छीन सकती है भारत सरकार। ठीक है, तो ये था नागरिकता को समाप्त करने की विधि। हमने तीन विधि के बारे में चर्चा किया, तो इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए एक बार। तो ये था नागरिकता से संबंधित जितने भी, मतलब नागरिकता से संबंधित जितने भी हानि, हानि मतलब समाप्ति होता है, समझ पा रहे हैं? इसका स्क्रीनशॉट तो आप लोग ले लिए होंगे। अब देखिए इसमें कई और पॉइंट भी आ जाएगा, जैसे अगर कोई व्यक्ति सात वर्ष जो है भारत से बाहर बाहर रह रहा है तो उसकी नागरिकता खत्म हो जाएगी, समाप्त हो जाएगी। हानि मतलब होता है समाप्ति। तो ये था आज नागरिकता की समाप्ति के बारे में एकदम स्पेशल वीडियो था, सिर्फ नागरिकता की समाप्ति के बारे में ही चर्चा किया। किस अधिनियम के तहत? तो हमने बताया था ना कि नागरिकता अधिनियम, भारतीय नागरिकता अधिनियम 1955 के तहत दो चीजों के बारे में चर्चा किया गया था। पहले कि भारतीय नागरिकता कैसे प्राप्त करनी है और दूसरा, दूसरा जो चर्चा किया गया था कि भारतीय नागरिकता की समाप्ति कैसी करनी है। तो इसके बारे में हमने एक वीडियो में भारतीय नागरिकता की कैसी प्राप्ति कर, प्राप्ति कैसी करना है उसमें हमने बताया था, और दूसरा वीडियो में हमने, इस वीडियो में मैंने बताया कि भारतीय नागरिकता की समाप्ति कैसे होगी। ठीक है, तो एक सेपरेट वीडियो, इसके बाद हम लोग समझेंगे सीमा पर पी आई वगैरह, एन आई वगैरह, इस सब के बारे में, ओ सी आई वगैरह के बारे में समझेंगे बेहतरीन ढंग से। और बस आज इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नई उम्मीद के साथ, नए जोश के साथ। तब तक आप खुश रहिए, मस्त रहिए। धन्यवाद, जय हिंद।